किंतु यदि ये युद्ध नहीं किया तो उससे जो प्राप्त कीर्ति है, वैल्यू से तो कीर्ति ही प्राप्त होगी रिजल्ट में, तो कीर्ति को भी खो देगा और पाप को प्राप्त करेगा अगर नेगेटिव सांचे में डाला तो। और इसीलिए तू स्वधर्म को जान। अब यहाँ अक्सर लोग हमें यही, जो भी गीता पाठी होते हैं वो हमें यही समझाते हैं कि स्वधर्म का मतलब है कि भगवान अर्जुन को क्षत्रिय धर्म का एहसास कराते थे। अगर भगवान अर्जुन को क्षत्रिय धर्म का एहसास कराते तो क्या गीता का ज्ञान खाली क्षत्रियों के लिए है? नहीं। अगर गीता का ज्ञान सारी मानव जाति के लिए है तो यहां स्वधर्म का मतलब कुछ और है, और वो स्वधर्म का मतलब है आत्मा के गुण धर्म, आत्मा के गुण धर्म की बात, क्योंकि हर एक का जीवन संघर्ष में है, तो आत्मा की पोटेंशियल के बारे में हमें जागृत कर रहे हैं भगवान। जिस तरह से शरीर और आत्मा दो चीज है, अगर इस बात को हम एनालाइज करके देखेंगे, शरीर और आत्मा दो चीज है जिससे जीवात्मा कहलाता है। शरीर ये पंच तत्वों का बना हुआ पुतला है, और जिसमें चैतन्य शक्ति आत्मा ने प्रवेश किया तब वो चैतन्य हो गया या जीवन हो गया, राइट। अब इस जीवन के अंदर शरीर की वास्तविकता को हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि शरीर माना पांच तत्व, और इसीलिए शरीर जीवन जीने के लिए यही पांच तत्वों की डिमांड करती है। आज ऑक्सीजन चाहिए क्योंकि ये शरीर बना है ऑक्सीजन से। अगर ऑक्सीजन नहीं है तो उसके रिप्लेसमेंट में दूसरा कोई गैस चलेगा? नहीं चलेगा, क्योंकि शरीर की बनावट में ऑक्सीजन ही डाला हुआ है, है ना। इसी तरह पानी चाहिए, क्यों? क्योंकि ये शरीर के अंदर 60 से 70% पानी का हिस्सा है। जब व्यक्ति पानी पीता है तो सोच के नहीं पीता है कितना पीना है, लेकिन जैसे ही वाटर लेवल बैलेंस हो गया हम अपने आप ग्लास छोड़ देते हैं, एक्सेस नहीं पीते हैं कि कल के लिए चलेगा। और अगर पानी नहीं है तो उसके रिप्लेसमेंट में डीजल, केरोसिन, पेट्रोल, दूसरा कोई लिक्विड नहीं चलेगा, पानी ही चाहिए, क्योंकि यही शरीर की वास्तविकता है।
इसी तरह इस शरीर के अंदर जो चैतन्य शक्ति आत्मा है, इसीलिए कुदरत ने ये पांचों तत्व सारे संसार के प्राणी मात्र के लिए एक समान बनाकर रख दिए। उसमें कोई भेदभाव नहीं किए कि भारत वालों को अलग क्वालिटी की हवा पानी मिलेगा, अमेरिका वालों को अलग क्वालिटी की हवा पानी मिलेगी, नहीं। या गरीबों को अलग मिलेगा, अमीरों को अलग मिलेगा, या हिंदुओं को अलग मिलेगा, दूसरे धर्म वालों को अलग मिलेगा, नहीं। नो डिस्टिंक्शन, एक समान पांचों तत्व बनाकर रख दिए। ठीक इसी तरह इस शरीर के अंदर जो चैतन्य शक्ति आत्मा है, आत्मा को भी जीवन जीने के लिए कुछ चाहिए या नहीं चाहिए? क्या चाहिए? शरीर को पांच तत्व चाहिए। शरीर में आत्मा को जीवन जीने के लिए क्या चाहिए? क्या चाहिए? क्या कहेंगे? आत्मा को चाहिए कुछ या समझते आत्मा निर्लेप है, उसको कुछ नहीं चाहिए? क्या कहेंगे? हाँ, आत्मा बल चाहिए। कौन सा कौन सा बल चाहिए? हम्म? जीवन जीने के लिए आत्मा को कौन सा बल चाहिए? हाँ, प्योरिटी चाहिए। और कौन सा बल चाहिए? पीस चाहिए। और हर आत्मा को जीवन जीने के लिए सात बातें चाहिए। शरीर को पांच चाहिए, आत्मा को सात चाहिए। और कौन सी सात बात जो सारे संसार के प्राणी मात्र को चाहिए? कौन सी चाहिए? शांति चाहिए कि नहीं चाहिए? कोई है जो कहेगा मुझे Stress चलेगा life में? शांति चाहिए। खुशी चाहिए, आनंद चाहिए कि उदासी गम चलेगा? नहीं चलेगा। प्यार चाहिए? हाँ? तो जीवन जीने के लिए आत्मा को भी सात गुण चाहिए और ये सात गुण बहुत आवश्यक है। जो आत्मा का स्वधर्म है, जो आत्मा की रियल पोटेंशियल है, ये सात गुण। उसमें भी सबसे पहले है ज्ञान। आज विज्ञान चरम सीमा पर है, लेकिन फिर भी हर इंसान को जीवन में आध्यात्मिक ज्ञान चाहिए। क्यों चाहिए?